कल्पना कीजिए एक ऐसा दिन जब आस्मान में दूर दूर तक केवल शान्ती और शान्ती हो। पक्षी चहचाहते हुए बादल हलके हलके तैर रहे हो। अचानक एक धमाके की आवाज गुझती है और आस्मान में एक धाटू का शिकारी प्रकट होता है। उसकी गती इतनी तेज होती है कि उसे आखों से पकड़ पाना मुश्किल हो जाता है। यह कोई साधारन विमान नहीं है बलकि भविश्य का एक ऐसा लडाकू विमान है जो न केवल दुश्मनों को धराशाई करने के लिए तैयार है बलकि हर परिस्थिति में विजय का प्रतीक बन चुका है। आज हम बात कर रहे हैं अमेरिका के सबसे नवीन और घातक विमानों में से एक के बारे में एकस चालीस चार मंटा। यह विमान अपनी अद्वितिय डिजाइन और अत्याधुनिक तकनीक की वजह से भविश्य के हवाई युद्धों में निरनायक भूमिका निभा सकता है। लेकिन सवाल यह उठता है कि क्या यह विमान अमेरिका के छटी पीडी के अत्याधुनिक लड़ाकु को विमानों को चुनोती दे पाएगा। क्या एकस चालीस चार मंटा इतने सक्षम हैं कि वह इस नई पीडी के लड़ाकु विमानों को हरा सके। इस प्रश्ण का उत्तर जानने के लिए आईए। हम गहराई से इस विमान के फीचर्स और उसकी तुलना अमेरिका के अगले पीडी के लड़ाकु विमान NGAD, Next Generation Air Dominance से करते हैं चटी पीडी के लड़ाकु विमान, जिए वर्तमान और भविश। अमेरिका ने हाल ही में चटी पीडी के लड़ाको विमानों के विकास में बड़ा निवेश किया है। तब से यह चर्चा में बना हुआ है। इसका उद्देश चटी पीडी के लड़ाकु विमान को विकसित करना है जो अमेरिकी वायुसेना की हवाई ताकत को कई गुना बढ़ा सके। इस कारिकरम के तहत विकसित हो रहे विमानों में नई पीडी की स्टेल्थ तकनीकें, डिजिटल इंजीनियरिंग और समविधन शील्द सामगरियों का उपयोग किया गया है। जो इन विमानों को भविश्य की लड़ाईयों के लिए तयार करता है। लेकिन क्या X-44 मंटा जो एक पुरानी अवधारणा पर आधारित है, इस नई पीडी के विमानों से मुकाबला कर सकता है। X-44 मंटा, अतीत और भविश्य का संगम X-44 मंटा की अवधारणा 1999 में पहली बार सामने आई थी। यह विमान जिसे Multi-Axis No-Tail Aircraft के नाम से भी जाना जाता है, स्टेल्थ तकनीक और बिना पुंच वाले डिजाइन के लिए जाना जाता है। इसका डिजाइन इस प्रकार था कि इसमें कोई पुंच टेल नहीं होती थी और यह पूरी तरह से तीन डी-thrust वेक्टरिंग सिस्टम पर आधारित था। यह एक क्रांतिकारी डिजाइन था जो विमानों की परंपरागत सनरचना से अलग था। मैंटा का लक्ष था कि यह विमानों की नियंत्रन क्षमता को नए स्तर पर ले जाए। इसके बिना पुंच वाले डिजाइन के कारण इसे हवाई युद्धों में अधिक प्रभावी और अदृष्य बनाया जा सकता था। स्टेल्थ तकनीक से लैस यह विमान दोश्मन के रडार को धोखा देने में सक्षम था और इसकी उडान की रफ्तार भी काफी तेज थी। NG8 की तकनीकी विशिष्टाएं अब आए एक नजर डालते हैं NG8 की विशिष्टाओं पर। चटी पीड़ी के विमानों का यह कार्यक्रम अमेरिकी वायू सेना के लिए भविश्य की हवाई लडाईयों में निर्नायक भूमी का निभाने के लिए तैयार किया जा रहा है NG8 के तहट जो विमान विकसित हो रहे हैं उनमें निमनलिखित विशिष्टाएं हैं एक अत्याधुनिक स्टेल्थ तकनीक NGAD के विमान नई स्टेल्थ तकनीक से लैस होंगे जो इन्हें हर तरह के राडार से छुपने की क्षमता देती है यह विमान कई तरंग दैर्द्य वेवलेंक्स में छुपने में सक्षम होगा यह प्रणाली विमानों को हवा में अभूत पूर्व गतिशीलता प्रदान करती है NGAD के विमानों में इस प्रणाली का उन्नत संसकरण इस्तिमाल किया जाएगा जिससे हवाई युद्ध में टेजी से दिशा बदलना संभव होगा NGAD विमानों में डिजिटल इंजिनियरिंग का व्यापक इस्तिमाल होगा जिससे न केवल इनके निर्मान की प्रक्रिया तेज होगी बलकि रखरखाव भी सस्ता और आसान होगा चार, ओपन आर्किटेक्ट्चर इसका डिजाइन इस प्रकार होगा कि इसमें नई तक्नीकें आसानी से जोड़ी जा सकेंगी जिससे इसे हमेशा अब टू डेट रखा जा सकेगा 5. मानव और मानव रहित विमानों का समनवे NGAD के विमानों को इस प्रकार डिजाइन किया जा रहा है कि यह मानव और मानव रहित अनमैंड विमानों के साथ मिलकर काम कर सके यह उन्हें लडाई के दौरान अधिक लचीला और प्रभावी बनाता है एक्स चार चार मंटा बनाम NGAD एक तुलना जब हम एक्स चार चार मंटा और NGAD की तुलना करते हैं तो यह साफ होता है कि दोनों विमानों का उद्देश अपने समय की सबसे उन्नत तकनीक का प्रदर्शन करना है जहां एक्स चार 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 मंटा बिना पुंच वाले डिजाइन और स्टेल्थ शमताओं के लिए जाना जाता है वहीं NGAD में और भी उन्नत तकनीकें शामिल हैं जो इसे चटी पीड़ी का सबसे उन्नत लड़ा को विमान बनाती है NGAD का डिजाइन एक्स फॉर्टी फॉर मंटा के कई पहलूं से प्रिरित हो सकता है खास कर इसका बिना पुन्च वाला डिजाइन और थ्रस्ट वेक्टरिंग प्रणाली लेकिन NGAD इससे कहीं आगे है क्योंकि इसमें कई और तकनीकी उन्नतियां शामिल हैं जैसे इलेक्ट्रोनिक युद्ध प्रणाली और अगली पीड़ी के हतियार क्या X444 मंटा NGAD को हरा सकता है अब सवाल यह है कि क्या X444 मंटा NGAD से मुकाबला कर सकता है इसका उत्तर देना ठोड़ा मुश्किल है क्योंकि दोनों विवानों का डिजाइन और तकनीके अलग-अलग समय की जरूरतों को ध्यान में रखकर बनाई गई है X444 मंटा उस समय की एक क्रांतिकारी अवधारना थी लेकिन NGAD आज की जरूरतों और भविश्य की हवाई लड़ाईयों के लिए तैयार किया गया है अगर हम वर्तमान में हो रहे हवाई संगर्षों को देखें तो हमें समझ में आता है कि लड़ाकू विमानों की तकनीकी क्षमता कितनी महत्वपूर्ण होती है वो दाहरन के लिए रूस और युक्रेन के बीच चल रहे संगर्ष में आधुनिक विमानों की भूमिका अहम रही है इसी तरह अमेरिका और चीन के बीच बढ़ती तनाव पूर्ण स्थिती में भी हवाई युद्ध अक्षमता की बहुत अहमियत है एक्स चार चारी मंटा और NGAD के भविश्य की संभावनाएं भविश्य में हवाई युद्ध के मैदान में तक्नीकी प्रगती और अधिक महत्वपूर होती जाएगी ड्रोन तक्नीक, AI और हाईपरसोनिक हतियार जैसे नए-नए उपकरण हवाई युद्ध को और जटिल बना देंगे इस परिप्रेक्ष में X44 मंटा और NGAD जैसी अवधारणाएं भविश्य की चुनोतियों का सामना करने के लिए तैयार की जा रही है अंत में चाहे वह X44 मंटा हो या NGAD ये दोनों विमान हवाई युद्ध में एक नई क्रांती का प्रतीक है जहां X4444 मंटा अपने समय की एक क्रांती कारी अवधारणा थी वही NGAD आज की नई जरूरतों और तक्नीकी उन्नती का परिणाम है इन दोनों विमानों ने दिखा दिया है कि भविश्य का हवाई युद्ध किस दिशा में बढ़ रहा है आने वाले समय में ये देखना दिल्चस्प होगा कि कौन सा विमान आसमान की सत्ता में सर्वो परी होगा